ठीक है चलिए तो देखिए आज विजिकली आंसर आइटिंग की यह कोस्चन दिये गया थे आंसर आइटिंग के कोस्चन में हम जो कॉपी में चेंज हुआ है उसके वारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं की अथाथ जो कॉपी में चेंज क्या हुआ कि अभी जो мबि यसी ने अपना पॉरमட निकाला है उस पॉरमस में आपने जैसे देख़ा होगा फुराना फॉरमेट जो हम दे रहाते या जो पहले से MPPSC में आ रहा था, उसमें आपको एक page पूरा लिखना होता था है ना, वहाँ पर हम कितना लिख रहे थे एक page पूरा लिख रहे थे अभी जब आपने यहाँ पर जो नया format आया उस नया format के अंदर हो गया गया आपको लगों आधा page ही लिखना आए है ना, आधा जो copy हम आपको देते हैं है ना, जो साफटाइक test में आपको copy मिलती है जो copy आपने बनबाई होगी उसमें से आपको किवल आधा page लिखना आधा page लिखना है तो हमारी जो लिखने की pattern था उस pattern में थोड़ा सा change आएगा वो pattern 7 marker का जैसा था वो लगभग बेसा ही रहेगा तो कि, वो sorry, 2 marker का जैसा था बेसा ही रहेगा, 2 marker में कोई भी change नहीं है क्यों change नहीं है 2 marker में क्यों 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 उसका लगभग बेसे जो 4 line दी गई थी, वो 4 line 3 line दी हुए, 3 line पहले आती थी अब ही 4 line क्या दिया, एक बार मैं बता ही देता हूँ यार एक शुन मैं सिख कोफी कहां पर है साइड हमने डाली थी कोई मुझे मोबाइल नहीं है हाँ एक बार सेयर करने जो नई वाली कॉपी का फॉर्मेट है हाँ नई कॉपी का फॉर्मेट है एक बार मुझे शेयर करने यहां वाला नंबर किसी पास है क्या यहां पर जो खुला है यह यहां वाला नंबर है क्या क्या हाँ संपूर बेच में बेदो हुआ भर दी आपकर जो उसमें बेद दीजे तो उसमें आपन कंब देख लेंगे है Master ज़ी है über क्शाओ जसे लेकि टक किए वाली भर दीजे कर लेका कि यह हमारी कॉफी का नया फॉर्मेट आ गया तो इस नया फॉर्मेट में आप देखोगे तो जो आपका थीम आकर है थीम आकर में लगो कोई भी चैन नहीं है पेरे यहां पर तीन लाइन होती थी एक लाइन बढ़ा दी गई चोथी लाइन है धना तो एक छोटा सा चेंज है उबर की दो लाइनों में तो प्रेश्णल लिखा हुगा उपर की जुर covenant हूंगे उनमें प्रेश्णल लिखा होगा यहां पर चारथ या चारथ आपको दी गई चार्ल लाइन अगले अगर हम यहां पर देखें, तो हमारा क्या होता है? इसमें हुआ क्या है तो पहले जो लाइने होती थी आपकी ऊपर से नीचे तक करकर यहां से देखें तो यहां तक की लाइने दी हुई थी इसमें हमको लिखना होता था यह मान के चला है यह PSC ने नहीं बताया था यह PSC ने नहीं बताया था यह सब क्यों हुआ क्योंकि PSC लगाता हूँ पिछले दो तीन सालों से का उसका 2021 से लेके 2023 तक का जो एक्जाम हुआ कोफी मिल गई तो ऐसा होते रहा इसलिए कंफूजन था तो जब तक PSC ने कॉफी का पॉइंब नहीं डाला था तो हम यह मांग के चल रहे थे कि पूरा फुल पेज में अपन प्रेक्टिस कर लें ताकि अगर छोटा आएगा तो ठीक है लेकिन बड़ा आगा तो समस्या ना होगा 21 October से तब तक हम इसे को final मालेंगे कि इसी माफन को लिखना अभी हम क्या करना है कि इसमें हमको लिखना तो इसमें देखे तो पहला एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, 10 और 11 लाइन दिया मतलब 11 लाइन में हमको 7 मांकर का आंसर खतम करना अभी थोड गुना जादा लिख रहा है क्योंकि जो 10 मांकर है, 7 से 10 जो है, वो 1.3 टाइम है, लेकिन यहां पर आप देखोगे तो 4 गुना जादा लिखना है, यह पूरी है, एक पेज और यह वाला पेज आपका पूरा यहां पर लिखने को दिया हुआ है, तो यह बड़ी विसंगती ह लेकिन ठीक है, हमें तो उसी जिटम के अनुसार चलना पड़ेगा, उसी के अनुसार करना पड़ेगा, तो अब इसमें क्या करना है, हैना इसमें क्या करना, तो जो जनरली आपको लिखने को बोला जाता था, जो लिखने के परिटन के अपन 7 मारकर में बात करते थे, वो ज लगबग एक से दो लाइन आप कंप्लूजन में दो और बीचे के हिस्से में बोडी दो तो कुल में लागे हम पहले यह बोल दे थे कि आप लगवग चार से पांच लाइन के आसपास इंट्रोड़क्शन और कंप्लूजन में दे दो अब दिक्कत क्या है कि वो चार-पांच लाइन दी लिखने के लिए तो हमें जो मिलेगा वो लगवग दस लाइन के आसपास मिलेगी तो बहुत बड़ी समस्या हो गई कि इंट्रोड़क्शन और कंप्लूजन लिखा जाए या नहीं लिखा जाए दूसरा पहले जो आप थोड़ा सा उत्तर को डिसक्रप्टिव ल करें तो अब पेटन भालो करने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि सेवन में आकर में आपको जो लिखना है सेवन में आकर में जो लिखना है उसमें तीन चार चीजों का आप ध्यान रखिए पहला कि अभी जो लिखना है उसके अंदर हमें टूड़ा पॉइंट लिखने पे जादा नहीं जाए है दूसरा फिर हमारा यहां पर बात आती है पर अगर संभब हुआ तो लिख दिया अगर बन रहा है लिख दिया नहीं बन रहा है उसमें टायमforcement करेंगे करेंगे तो conclusion को हम बिल्कुल नहीं देंगे, देंगे क्या, तो हमें point देना है एकडम सथीक तरीके से, तो इसमें क्या देना है सबसे ज़्यादा कि जब भी हम 7 marker में लिखें, तो हमारे कोसिस होना चाहिए, 3-4 हमारी कोसिस होना चाहिए, 3-4 बिंदुवा पर हमें क्या करना चाहिए, कोसिस करना चाहिए, पहला, है ना, पहला ये, कि हमारे answer में क्या हो, सथीकता हो, पहली बात हमारे answer में सथीकता हो, जो पूछा गया हो, वो एकडम सथीक तरीके से लिखा गया हो, एक बात, दूसरा, दूसरा, हमें paragraph से, जितने बच सकते हैं, वहां पर बचना है, दूसरी पहले बात हमें paragraph से, जितना बच सकते हैं, उतना बचना है, क्योंकि paragraph समय जादा लगता है, तो paragraph से हमें बचना है, तो पहले हमारे पास सथीकता होनी चाहिए, दूसरा हमारा paragraph जो है, उससे हमें बचना है, तिसरा है कि हमें कोशिस करना है, कि अगर हम वहां पे point wise दे सके, तो हम उसमें ज्यादा से ज्यादा point देने का प्रयास करेंगे, हैना, वहां पे हम क्या दे सके, point wise दे सके, तो ज्यादा से ज्यादा point देने का प्रयास करेंगे, तो हम point wise दिखे, दूसरा, अगर point wise के अलाबा समभ हो जाए, तो हम उसमें क्या करेंगे, heading, sub heading करेंगे, हम वह उसमें जो की कर सकते हो तो आप क्या कर सकते हो तो आप संबब हो तो उसमें क्या कर सकते हो हम underline के use का सकते हैं यह seven marker के लिखने की नई रणिती हो सकती है कि भाई seven marker में अगर हम इन methods का use करेंगे तो हमारे answer writing तोड़ी और बहतर होगी ठीक है तो यह है अब इसी बात का मैं evidence बता देते हैं कि भाई इसको कैसे करना भी समझ नहीं आ रहा यह समझ नहीं आ रहा तो इसको समझने के लिए क्या करें कि अभी जो 2021 के रिजल्ट आ है तो उसमें फ़र्ट और सेकंड ड्रेंग का दोनों ने इहीं पर लिख रहे थे लगातार तरही के से हैं तो दोनों की coffee अपने पास है वो लगादार लिखते थे पर्टिस करते थे यहा बीच में कुछ जगे पर पूरी coffee में लेखते थे लेकिन जब 20 और 21 में लेखते थे तो आधी-ाधी coffee में करते थे तो उनमें अमित का जो है वो Hindi medium है पहला दूसा उसमें अगर हम देखे तो अंकीता का जो है वो English medium है तो दोनों की coffee ले लेते और इनको एकिक करके देखते है इसके अलावा अगर हम देखे एक-दो coffee ओर जैसे मुस्कान के भी नमबर बहुत अच्छे थे इनके interview में थोड़े कम होगा नहीं तो इनकी coffee लेखते है कि भाई क्या करना है पैसे आप लोगों ने तो पहले भी यह coffee देखी है लेकिन मैं अपनी approach के साथ इनको बता देता है ना क्योंकि आप लोग देखते रहते हैं और यह सीखने का बड़ा माध्यम होता है है ना सीखने का बड़ा माध्यम होता है कि मतलब अगर हम NPPAC में लगने तो पहले तो यह सबसे पहली basic demand होती है कि आपने पढ़ा हो है ना पढ़ा हुए कि वगेर आप answer writing करने जाओगे पहले ही दिन से आप बोलो कि answer writing करने लगे तो यह बेवकू बनाना होगा पहला तो आपने पढ़ा हो बहुत अच्छे तरीके से बढ़ा हो वो सबसे basic requirement पढ़ा हो उसके notes बनाए हो तो वो चीजे क्या होगी आपको याद होगी revise होगा उसकी बाद जरूरी होता हो तो जब जब आप की चीजे में सुधार होगा आप जैसे जैसे धीरे धीरे आगे बढ़ोगे तो आपकी चीजे सुधार हccre governा की बाद अपको आपको अपड़ीट करई आपने गलत लिखा या आपने बैतर लिखा उसको आपके कॉमडिटर कैसे लिख रहा है जब आप उसको देखोगे तो उससे बहुत ज़्यादा इंप्रूमेंट होता है तो MBBSC में बाकी बाते सुनने से ज़्यादा मतलब अगर हम किसी की बाते सुने या कोई क्या वोल रहा ह उसको सुनने का बहुत ज़्यादा महत नहीं है उसको सुनने का बहुत ज़्यादा महत नहीं है महत तो क्या है कि आप सामने बाले से सीखो यह बता क्या रहा है और यह खुद क्या अप्लाई कर रहा है तो एक आप अमित की कॉफी देखो तो उनकी कॉफी में सबसे ज़्या ना हो बाकिये आपने content कैसा लिखा वो बहुत जादा मेटा तो नहीं है लेकिन उससे जादा मेटा करता आपने इस प्रस्ट लिखा हो अगर आप इस प्रस्ट तरह नहीं लाओगे तो वहाँ पर चीजे क्या हो जाती पहला आप देखोगे इनके सारे खोचन में तो आपको डाइग्राम दिखेंगे तो दूसरा कि वह सब्जेक की माम को समझते हुए अपने यहां पर क्या कर रहा है डाइग्राम बनाए जैसे यह जोगाफी की आंसर है तो डाइग्राम बनाए तीस तरह उन्होंने जो बात में अभी कर रहा था कि हेडिंग और सबहेडिंग कर यूज किया तो एक सटीक तरीके से लगों तो तीन लाइन इन्होंने चाल लाइन में लेका लेकिन बुरा सटीक है है क्योंकि यह कोफी है वो साथ थोड़ी सी कप की कॉफी और डेक नहीं डली अच्छा एक एक 2020 की कॉफी है मतलब आज चे तो यह होगा चाह साल पढ़ाने लेकिन उन्हों समय पर इनका 2019 वाले में भ कोफी भेजी थी तो 2019 से पहले तक कॉफी कोई पीसी का नहीं था कि यह एक चीज प्रेज देंगे ना तो 3-marker कैसे देंगे ना 5-marker कैसे देंगे या 6-marker होते थे और 15-marker होते थे तो तो उसमें फिक्स नहीं था कि आपको कितने प्रेज लिखना हो नहीं बोल यह 32 में प् कि उल्लिटți नहीं होते हैं तो इन्होंने भी लिखाل हुआ हैर और यह रोल करें मिसले लिखा लिकिन लेकिन जाला था चाहला था लाइन में लेकर आपका में प्लानें देख्या है टीकि अब कि उन्हों लिख रहे था है कि जिस इस पर दोई असले हैं 2副ा अब इसके बाद अगर हम देखे तो में हमारा जो बिंदू है उसको समझो क्योंकि अमित की कॉफी आपके लिए बहुत जादा इंपोर्टन इसलिए कि वह साथ 2019 वाले में भी हिंदी माध्यम से टॉपर थे 2020 वा जो 21 वाला रिजालता है उसमें भी हिंदी माध्यम में टॉप दो बाद से उन्होंने MbpsC में टॉप किया पिछली बार rank 11 हो गई थी क्योंकि इंटर्व्यू में उनको भी स्टी नमर मिलेते लेकिन उसके बाद भी अब देखो तो में क्या है जैसे एक कोच्छन उठाते और उस कोच्छन को अपन देखते हैं है उस कोच्छन को देख र प्य की प्यादीप्य लिख्टार बता है हमाले बता है क्या किया? केवल कीव पॉइंट है केवल की अल yaptयों के लाब कोई आत में बिस्तार के वहां edited विक्लवा थी का की यहां दो पर कितने थी है उन्होंने वह दिया आब इसम Daar आप बता ही है कोई भी जो घूरẽ। सबसे ज़्यादा बात यह है कि आप इन की पॉइंटों को बनाना सीखिए वो की पॉइंटों को बनाना कैसे सीखेंगे तो आप जब नोट्स बनाओ तो उसमें जितना ज़्यादा की पॉइंट आप लिख सको उपने की पॉइंट लेखो। तो अभी डीटेल बनाओ लेकिन जब आप स्वाट नोट बनाने जाओगे, स्वाट नोट जनरली कब बनाया जाते हैं, मेरा पसनली मानना है, ये स्वाट नोट प्री और मेंस के बीच का जो समय रहेगा, चार-पांच महिने का समय, उस चार-पांच महिने के समय में स्वाट नोट सुनाया, और उसको इसी पेटन में बनाना कि यहां से अगर कोचन आया, तो उस कोचन में हम क्या पॉइंट लिखेंगे, ये जो की पॉइंट बता लिया, ये प्रादी विभाद की विशेस्ता में भी ये की पॉइंट फिट हो जाएंगे, अंतर में भी की पॉइंट फिट हो जाएंगे, और बाकी जगे पर आंसर में भी ये की पॉइंट फिट हो जाएंगे, बात समझाए थो एक तो यह एक्जामबल इस पर कोई इंप्रडिक्शन यहां पर नहीं दिया था अब आपका अगला था यहां पर था कि यह आपका था दंगा के मेदान का या उत्तरभाद के मेदान का प्रडेशिक पतिरूप पस्तुत किजए यहां पर यह कोचन दिया कि प्रदेशिक प्रतिरूप क्या होता है तो उसका इंट्रडक्शन में केवल और केवल की पॉइंट डाल दिया कि प्रदेशिक प्रतिरूप से आसे क्या है उसके राजवार विभाजन से राजवार विभाजन से वह भी क्यों राजवार विभाजन उन्हें लिग दिया अब सीरे सीरे जो आप देखिए पहला पॉंट हेडिग मनाना तो एक डो तीन चार पांच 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 जी क्या है जैसे आप बता हो कि राज जुत्ता प्रदेश बिहार पच्छेमंगाद मत लिखो ने सामने वाले को समझ आहा कि है राज है जो की पॉंट अपने यहां पर पस्तुत कर दिया, जो की पॉंट है, उनको सिधा-सिदा, आप यहां पर पस्तुत कर दे रहे हो, तो यह बात हमने इसके अंदर लगाई, कि वैं इसमें कों-कों से वो रहेगा, ठीक है, उसके वाले गरम देखें ब्रमुपुत की मतान, तो ब इसको पस्तुर किया, आक्री में क्या किया, एक लाइन में जो चोटा सा यहाँ पर कंदूजर दे दिया, जरोड मिट्टी दिया, नेमित प्रदे से, हना वो यहाँ पर दे दिया, देना चाहा तो दो, नहीं तु सीधे इंट्रॉडक्शन देके, यहाँ पर खतम दा सकते, उस वहाँ तंद में की behind the old, अपर अपर भाहत तंद का अरे लाइनं के जकमी वहाँ हैं, ऑन उन थे कंदूर दे का लिडबाऊ है, और ऐसको उन्होंने क्या बता लिया है, यह मतना दिया, यह बड़ी समस्य होती है, तो भाहत का जिससे मैं पहले भी यह बात ब़ली, थो खाहत के जब को आपको डायवान मनाना तो पुड़ा घान नहीं बनाना हमारा अपो भात अंद के वल इतने हम बता सकते है तो के वल इतना बता है और इसमें पूर्वी भात आट और पच्छी महात का अब आग्दम सथीग बना दिया अब इसमें एक चीट के वार्षार करना है, एक चीट के वड़ा ध्यान लखना है कि हमारे दिमाग को, हमको सज़क करना है, सज्जक में एक बहुत बहुत ज्यादा पर्मिनेंट चीज होती है वो होती है सटीक ता मतलब इस परस्ट था आपकी कोफी नीट अन क्लीन दिखना चाहिए अब होता किया कई सारे बच्चों के साथ यह होता कि उन्होंने नर्बटा यहां से सुरू किया दूसरा ताफ्ती यहां से सिरू करेंगे तीसरा रिंडम यहां से कर लेंगे चोटा जैसे इनको पता था कि महान अधी में है मैं यह नहीं बुत सकता हूं कि उसके फिर फेर लंबाई ही किया जान पर समाप 했습니다 तो उसमें लिखना नहीं हिं है क्योंकि यहां पर क्या आजार horizkkide अगर वो इसको यहां पे लिखते तो दूसर रंबर का पॉर्ट यहां से चालू होता है तो जो आधे पैज यहां मुझी है कोईधे में अग पाफी तो अपकोई नहींता है साथ कोफी में लग்कर भेजा होगा इन्होंने जारता क्या ठीक ऐती वो कोई है तो हलो लेकिन वहाँ फॉर्मेट भी नहीं है लेकिन उतनी ही में किवाल उसको फो फालो किया और तो यह आपका रहा है उसके बाद देखें अगला यह कोश्चन था जैसे एक्जाम्बल के रूप में बताईए यह साथ ऐसे कोई प्रेश्चन होगा कि भात में लोह एसकित का बित्रण बताईए हाँ वही वाला था तो भात में लोह एसकित गोंडबाना और धारवार कम की च प्रेश्चन में लोह एसकित गोंडबाना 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 में लोह एसकित बंदु बात आगे, खदम का दिया, तो लगबग उतने में ही लिखा हुआ है, लगबग उतना ही जो बंदु था, उसमें ही सारी चीजे लिखी गई हैं, तो आप अगर इसको फालो करोगे, इस ट्रीक तरीके से, तो आइ तिंक आसानी से आप पूरे कर पाओ, अब दिक्ट यह हो गया, जैसे, दिक्कत यह हो गया है, कि हम इतने दिन से प्रेटिस करें, लगब दो महीने से तो आप यही पर प्रेटिस कर लिखी तो उस आदत को छोड़ने में, थोड़ा समय लगेगा, लेकिन श्टिक हो जाईए, कि आपने जो कॉफी मान लो बंदा चुके है, नहीं लिख रहा है, सीधे सीधे से टीक है, तो वह अगली एक और बात, जो मैं यहां पर बोलने चाहता हूं, वो यह है, कि कई कोचन एगदम फैक्चुल होते है, कई कोचन एगदम फैक्चुल होते है, जैसे कान बताईए, विशेस्ता है, महत बताईए, कान बताईए, व विकास में समस्या है तो उन्होंने वहां पर वुष्च्छा को एक दो नीन चार पांच छे साथ आट नो दस दस लाइन में मतलब टोटल ग्यारा लाइन ने दस बिंदू बना दिये तो हमारा जो पॉइंट बनना चाहिए वो पॉइंट छोटा बनना चाहिए किसी भी पॉइ अंगीता की कोफी आप देख सकते हो यह और क्या किया है उसको भी आप देखेंगी अंगीता काफी में भी आपको देखेंगी जैसे यह साथ इनकीका कोफी की रिखेंगी जब आप बना रहे हो तो डाइग्राम जो ज़ोग्राफी में बनाना है वापस से इन्होंने यहां पर क्या किया उसके डाइग्राम को यही पर बना आगे खतम का दिया आखी में एक अग्रूजन दिया और यहीं सौर्ट में उसका बताया सब चीजों को एक डम सौर्ट में बना गए कि लिए तरीके से इनकी कॉफी भी पूरी तरह से नीट एंड किलीन दिखेंगी पहला दूसरा जो सब्जेट की दिमांड है जिसकी बार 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 बात हो रही है सब्जेट की दिमांड क्या जैसे सोशलोजी में आप जब आंसर ल तो वैसे यहाँ पर क्या होता जो गाफी में डायड्याम इंहोंने पूरी तरह से बनाया से फ्लट क्या होती है kovलत क्या है कि अपको अपने answer में content में current को बहुत ज़ादा use करना है current को जितना ज़ादा use करोगे उतना ज़ादा आपकी ये क्या होंगी बहतर होंगी तो इंकी coffee में अभी आपको ये मिलेगा कि एक झोटा से introduction दिया झोटा से introduction के बाद इनोंने flood की problem बताई तो अब यह कहांपर हो रहा है। उन्हों ने बताए चेनने में यह समस्य आ रही है। उन्होंने क्या बताए कि दामोतर नदी का रवीज बंगल में समस्य आ रही। मतलब जो बात हम लिख रहे हैं, then we have to give supporting evidence, हैना, मतलब हमें उस बात के लिए, क्या देना पड़ेगा, एक्जामबल देना पड़ेगा, जब हम उसमें एक्जामपल देंगे, तो हमारी ये चीजे क्या होती है, इंभूव होती है, हना, हमारी ये चीजे क्या होती है, इंभूव होती है, तो इसको हम देश सकते हैं तो हमें एक्जाम्पल देना लोस ओप दे बिल्डिंग लेट सिलाइड इन उट्राखंड अब इसका एक्जाम्पल उन्होंने क्या दिया उट्राखंड में क्या हुआ है बिल्डिंग के रही है वो कहां पर दे रही है उट्राखंड में दे रही है और फिर उन्होंने यह बात यहां पर बता दी गए तो आप देखोगे कि सीधे सीधे वहाँ पर आपका फ्लेट वाले कोच्छन में उन्होंने इस प्लेट के जून बता है उसको बता है उसके बाद अगर हम देखे इसके बाद हमारा वह था कि वहाँ पंजाव और हर्याना आपको जो हम देते वह है क्रांती है पंजाब और हर्याणा से ही क्यों स्टार्ट हुई तो ग्रीन रिवलूशन है क्या वो इन्हों ने यहां पर बता दिया हैं तो विकम सेल्फ सब्सेंट इन दा फूट ग्रेंड विकर साइंटिमें के विकर्चा परिभासा जो है वो सटीख है पहला परिभासा आपकी जो होनी के वज़ कीपाइनी यहां पर यहां पर क्या ठो़ाना की आपका पर पंजाव और हर्याना से एक अंजाब और हर्याना को बताने के लिए चाश्याइक यह कि हागा है अब पैसे ने क्या में बताए काởर insgesamt हुग कि जो बात बोलिया प्रयादिस धेरिगराना पर अगली बार यहां पर क्या था यह आपको अंडराइन करना है यह बार आपको कमेंट भी मिलता है पहले भी क्लास में बोलता रहूं वो लगाता है आपको की पॉइंट को अंडराइन करना था अंडराइन करना था उन्होंने अंडराइन किया है और यहां पर यहां पर क्या थे इन फ्रटा से क्या हुआ बज्जावाल आड़ा वहां पर ग्रोथ हुई ग्रोथ कितना हुई पाइभ ताइब गाए अब बात आती अन्डराइं की बात करना तो चुन आप करआई जब कोचण की बात करें तो हमें ध्यान दे ना है कि लग व्याल बेफ्ट है जिनको हम दे सकते एक कैक सोई और इसरी जरिए इसरी पिन में बता हैं. जैसे इन की कशिनी कोफी लपहोगी है. तो आप देखोगे तो इसमें सीधा सीधा तूड़ा पॉइंट उन्होंने वो दिया है अगला रिवर लिंकिंग का एक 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 जामपल ले रिवर लिंकिंग इग्जक्ट क्या प्राब्लम होगा हाँ रिवर लिंकिंग जो है उससे क्या प्राब्लम होती है है ना रिवर लिंकिंग जो है वो क्या है तो रिवर लिंकिंग को उन्होंने एक इंट्रोड़क्शन में बता है फिर उसकी प्राब्लम जैसे पहला जो आपन बोला जो मैंने बता है कि हेडिंग और सभेडिंग मना हेटिंगी सभवाइदिंग में कि दो अधादिया है इन्हों नहीं गृता है पहला इक अलोजिकान तो इकोफिंस किला प्रबखस दो प्रोसाल प्रेजा करें अ판 प्लेस प्रेज़रों नहीं डीचेटिक मिस Wait What यई धार खरीया है ले जब भी प्राब्लम आपसे पूछी जाए, तो एक लाइन में आप सालूशन बता दो, यह तो जिस प्रेटन में आप लिखते हो, हाफ पेज बाली कॉफी और पुरी हाफ पेज बाली कॉफी में लिखा गा है, और I think सठीक तरीके से लिखा गा है, तो इसको भी हम फालो कर सकते हैं, इसको भी हम फालो कर सकते हैं, इसको भी हम फालो कर सकते हैं, इन कॉफी ओको भी आप देख सकते हो, जो आपको मिलने में मनद काफी हता कि आपको क्या करेगी, मनद करेंगी, तो यह एक कॉफी है, है ना, एक और कॉफी मैं बता देता हूँ, जो हिंदी मेडियम है, है ना, जो एक और कॉफी, आप इन कॉफी को भी फालो करना, यह इनका भी काफी अच्छा लिखा है, मुसकान है, इंटर्वी में नमबर कम मिलें, नहीं तो माक्स तो मुसकान के भी ल पूरी एक जगा नहीं विलेगी, इस कॉफी में इनको बता है था करेंट को लेकर, मतलब इनका पूरा इफ्टेंट जो थी वो थी करेंट, मतलब इतनी बढ़ाई के लिए इसने बहुत पढ़ाईगी, और यह खासकार, यह एक जग्जक्त होई कॉफी है, जो जिस साल इसक करेंट करोदोग्य, तो इसके हर कोफी में ओल देते है या, पूल देट करो, उसने इतना करन बाद में नमभर कार्टें को नहीं मिल देते है, तो उस में क्या शीख सकता हो कि जैसे कॉफी बापस से आधे पेज़ में, हाधे पेज में लिखा, लेकिन आप देखो गें तो ह बाल मत्युदर के समध्धान को पॉइंट बना के पहला दूसरा तीसरा चोठा चाहर समध्धान बता है एक बात उसके साथ उन्होंने यहां पर नेशनल फैमली हेल्थ सर्वेर की रिपोर्ट जे दी वह ले आप नंबर काट हो तो पूरा इमर दे दिया यह पूरी उन्होंने कि जैसे जैसे सब्जेक्ट हम बढ़ते जाएंगे जैसे जैसे हम सब्जेक्ट में कमांड बनाते जाएंगे वैसे वैसे आपको उसके करेंट को एड़ोन करते जाना है जैसे अब यह आप एकोनोमिक्स पढ़ रहे होंगे तो एकोनोमिक्स में आपने पढ़ा होगा एक्रि कर लिया से साथ लिंक कर लिया फिर उसको हमें देना है हर जगे पर जहां पर भी संबभ हो वहां पर आप दो जैसे दूसरी कॉफी अना दूसरे एक्जाम्बल था ति तो यहाँ रक्षाचत में अफिलब mंट लिया उथ आपर जोर कि वापत होगे तो इसे अफान अनसब को से पोड़ाया करेंबदयर्ग दोड़ाओं ज है की देन दिख्यार्ण के ब allenजवर आप अपिस से पॉइंट देख लो इनके भी जो पॉइंट है वो छे जा रहे हैं अमित के पॉइंट तो यहां पर लगवग 9-10 तक जाते थे इनके पॉइंट कम है लेकिन पॉइंट कम होने की बाद बहुत कहां से मिल रहा है वो एडवांटेज इनको करेंट से वो कर सकते हो यह सब आधे आधे पेज में लिखी गई कॉपिया है यह सारी लगवग हर जगे पर आप देखोगे तो आधे आधे पेज में लिखी गई वो है कॉपिया और एक बहता तरीकिया से वो उसको कर रहे हैं जैसे रामानुत थे रामानुत का योगदान तो रामानुत जानने वाले व्यक्ति, मतलब हम ने उसमें पापस से कुछ additional कर दिया, बाकि लोग यहां पर आखे थब आएंगे, कि इता तो लिख दिया, number तो मिल जाएंगे, लेकिन उससे काम काम नहीं चलेगा हमारा क्या काम चलेगा कि हम उसमें कुछ एडिशनल कर पाए हैं लेकिन आपको लगता है यह उपर अपना कोई पॉइंट नहीं आए तो इस हिसाब से हम पॉइंट दे सकते हैं वो आपको देखना है वो आपको देखना है कॉपी में तीन कोफी मैंने बताई तीन कोफी में पहला जो आप लोग उपनिसान गल्तियां होती कि वह इतना छोड़ते हैं और पीछ में कुछ गोला बनाने का कोशिस करते हैं पता नहीं किस ने पता दिमाग मुभा दिया है कि गोला बनाओगे का आपको सेलेक्शन होगा यह होगा इन तीनों कोफियों में आपको नहीं मिला और यह तीन सक्षे तॉप मारकर वाले दोजा एक इसके रिजल्ट हैं इसमें भी है और सायद अभी तो इनका बिसी बनने का है मनलब अभी एक्जाम दे रही है और दोजा 23 कभी बाइस कभी इंटर्वियोर 23 में भी उसने दिया और 24 इसका भी दे रही तो इसका तो और भी मतलब मुस्कांगा क्या हुआ है कि अभी लगाता है इंटर्वियोर 23 तो वो वाला है और अंगीता का था फट रेंग है तो अब उसमें तो आप कुछ बोलोगे नहीं आप कहीं पर भी देख लो जो जो आप बोलते हैं ना किष्टा यह हम आधा गोला बना के लिखेंगे और फिर इसमें इतने स्पेस को छोड़े देंगे तो वो इस प्रेक्टर समझ आता है कि आप सामने वाला को बनाना चाहरा हो ताइम पास करना चाहरा है उसमें कहीं पर नहीं इनकी कॉफी में केवल एक चीज मिलेगी और भी बाकी कॉ आप कोई से भी उत्ता देख लो उस उत्तर में या तो छोड़े दिया कहीं पर भी कोई बलब नहीं किया तो सिस्टेमेटिक तरीक्या से उसको लिखना यह सबसे बेस्ट एप्रोच होती है जो कुछ लोगों का मानना होता कि आदा दे दें कहीं पर हम यह बना दें और यह ही करना वो कव करना कि हमें पता ही नहीं है हमारे पास कंटेंट ही नहीं है तो हम करें तो हम करें तो उस कंडिशन में हम इनको कर सकते हैं नहीं हम इनको कर सकते हैं बाकी सबसे बड़ी चीत क्या होती है कि आपको तूटर पॉइंट सटीक लिखना जहां पर संभव हो वहां तो उन्होंने उसके पांच एक्जाम्पल देगे, बात खतमगा दी, यही आपको अपनी अप्रोच रखना, I think 7 Marker जैसे लिखना आपको बहुत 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 तरीके से समझ आएगा, 11 Marker की भी थोड़ी से बात कर लेते हैं, आज कर वो 10 Marker हो गए, तरीके मेरे बहुत सिंपल भंड़ा है, उसमें मेरी अपनी अप्रोच है कि भाई आपको क्या करना चाहिए, मेरे अप्रोच बहुत सिंपल है कि जब भी आप 10 Marker लिखो तो लगवग आपको 3-4 लाइन का इंट्रोड़क्शन लिखना, यह बात पहले भी हम बुखा चुक है, उसके बाद आपको कोसेश करना है कि लगवग 2-3 लाइन का इंट्रोड़क्शन लिखना है, बाकी के हिस्से में बोड़ी, बोड़ी के हिस्से में 3-4 चीज़ें आती है, बोड़ी के हिस्से में अगर कोच्छन के एक हिस्से में पूछा गाए, कोच्छन का केवल एक हिस्सा है, तो नंबर उप पॉइंट जादा होना चाहिए, हेडिंग सब होना चाहिए, अगर कोच्छन से पर एक तरीक्या से पूछा गा है, एक्जांपल की रूप में अपर ले लेते हैं, एक सिंपल कोच्छन है, एक कोच्छन आपको 10 मार्क में दिय तो बेर नहीं है, तो फिर उसमें दोनों इस्सरों को बरागर ब्रेटर देना पड़ेगा, तो पहल में समझना है, कि यहां पर कितने हिस्सें में हम से पूछा गया है, जितने हिस्सें में हम से पूछा गया, उसको कवर करने का व्रयास करेंगे, तो इस aan30OM चाहिशनित indo मा कब अठर्थन के सिनुपन आधार के यह शर्खरत परन ज़िएख परवत्ती के यह श्रकाँन की गजाओर निहां का निहाता चाहिए थे यहां पड़ारों मांटनेडिकों को यह शर्खरत अज सबस्जिक को लिए सी शर्खरत निलिर से को जुराइस्टिक माउंटेन और नियू यंग मौंटेन उनके आफॉरमेसन लिखा उनके एक्जामबल दिया और आखी में क्या दिया वर्ल्ड मैप है आप लोग तो सिंपल एंवी के मेप को आधा दूरे बनाते हो यह वर्ल्ड मैप प्रापर तरीके से बना हुआ है अब बन में थोड़ी से अपन प्रापर तरीके से बना हुआ है तो यह प्रापर फालो कर सकते हैं इसका इन्होंने सार यह तीन की पेज में लिखा होगा इनके समय पर यह क्या था मैंने जैसे आपको बता है हाँ यह होता क्या था दौजा उन्निस था क्यों तीन को अच्छन आते थे उनमें अप्रिक से नहीं था कि आपको कितने पेज में लिखना तो ढाइडाई पर तीन तीन पेज तर गए जाते थे तो भी आप इनसे समझ सक आते हुए वात में मिदा की समस्य बताते हुए उससे होने वाले परिड़नामों को लिखो और उसका समधान बश्तुत करो कोच्छन के तीन हिससे हैं तो आप जब देखोगे तो क्या लिखोगे एक तो इसमें इंट्रोडक्शन दिया हुआ है एक तो इंट्रोडक्शन दि बना सकते हो, दो पेज बेरें लेकिन बहुत कम इस देसे, अब इसमें क्या किया है, आप इसमें देखो, तो समस्याओं में उन्होंने इंडिंग सब हेडिंग देखे बताई है, पहली, दोस्वी, तीस्वी, चोथी, पांच्वी, छड़ी, शाथ्वी, आठ समस्या यहां पर बता ही, बात समय रहा है कि आठ समस्याओं, आठ समस्याओं की हेडिंग पहली बार पढ़ने पर समझा जा है, परिणाम उन्होंने बता है, परिणाम को सुरू किया, कि भाद में आठ दसमलों 6 करोड हेक्टेर घूमी जो है, वो अनुत पादक तागी समस्या से गसे थे, प इस पर तरीकर से दिखा रहा है, जो मैक्सिमम हो सकता है, वो मैक्सिमम ये कर रहे हैं, जो मैक्सिमम हो सकता है, उस मैक्सिमम को कर रहे हैं और बाकी लोग भी यही चीज़े कर रहे हैं, जैसे इनका अगर हम देखे, ठेचे एनका अगर आप देखोगे तो यहां पर कोच्चन दिया हुआ है। कि भात में स्वास्त umbrella 66 समश्याँ को फीर कि आएक कोच्छन है अपने करेंट पर अपने कएलाorpowर जादा जो देन यहां बहुत अच्छे से इसका आइडिया है इसको क्या है बहुत अच्छे से इसका आइडिया है अब यह डॉक्टरों की स्तिती की बात करें तो यह डॉक्टरों की स्तिती की बात करें तो यह डॉक्टरों की स्तिती ग्यामेड चेत में उससे क्या समस्या है तो यह ग्यामेड चेत में उसके बताई उसके बाद आप देखोगे तो ग्यामेड चेत में समस्याओं का समधानी पर बता दिया, एक बात थोड़ा सा एडिशनल देखना, जैसे देखने में आप सस्टेनेबल डेवलप्मेंट गोल के बाए में पढ़ोगे, साथ परी में सीरे सीरे वह टॉपिक के रूप में है, तो परी में जब हम उसको पढ़ते हैं, तो यहां पर उन्होंने इसको रिले नहीं मैंने उसको आप चालू किया है, जब से बंद था, अब देखो चालू है कि बंद है, बंद है, तो मैंने बंद कर दिया क्या, मुझे लगा कि यह बंद था, नहीं है आप चालू होगा, ठीक है, तो साथ मैंने बंद कर दिया था, मैंने अभी इजास्त तो उसको किलि तो sustainable development goal three paper ने इसमें किया ठीक है अब इसको clear है आपको तो यह हमारा total clear हुआ कि कैसे लिखना है I think आपको अब से जो पिछले दो दिन से copy जब से change हुई क्योंकि अलग अलग वह भी group के लोग है जिनको वह चाहिए रहता तो अब मुझे लगता है कि वहां पर यह दिक्कत नहीं आई किसी को भी क्योंकि यह सारी copy जो है वह आधे page की अनुसार ही लिखी हुई है आधे page की अनुसार ही लिखी हुई हो सब लिख रहे हैं तो हमको इसको file करना मैं तो इस बार यह बोलूँगा कि इनको देखो और लगता है आप इस बात से बहुत जादा सीख सकते हो कि हमारे साथ वाले क् अगलेवाल हो सकता है आप में से कुछ लोग उतों की coffee दिखाएंगी आपकी जैसे यह लोग बी जब लिख रहा थे उनको भी जितना संधिय आपको कई गुना जादा उनको बें संधिय रहता था कि होगा नहीं होगा लेकिन उन्हीं के बीच में से यह नहीं के बीच में से संद्य होता था तो उन्हीं की वीच में से निकलते तो आप भी बस इसको कहते जाए लगता जब करेंगे तो सतत होगा एक काम यह ध्यान रखना कि जब भी आप लिखे तो इस प्रकास जैसे अमित ने किया तो अपनी कॉफी में आप फिक्स कर लो कि मुझे के वाल इतना कि आप सब्जेक्ट के हसाब से आप लिखने का कोसिस करो जितना सब्जेक्ट होगा वो एक वो सुझाओ जो मिल रहा है कर एक दो दिन में पहरी तो लोगों से डिसकसन हुआ वो यह कि लिखने का क्रम क्या लिखे यह खासकर दोजाद 24 में जो पेपर देने वाले उन लोग लिखने कर लोगों से अब लोगों से अब लोगों से बाद एक दो कोचन कमजोड हो तो भी चलेगा यह बाद जन्नली पुराने पेटर में हम वोलते थे लेकिन अभी आप समझो तो यह तो मांकर है 15 कोचन मतलब यहां पर टोटल 30 रंग और यहां पर यह तो अब से ज्यादा जो पेटेजे वो पेटेजे वो तो मेरा यह नजरिया है यह अभी खासका दोजाद 24 में जो देंगे उन लोगों को लेके मेरी एक मानना है कि अगर आप चाहें तो 7 मांकर को सबसे पहले कर सकते हैं अगर आप चाहें तो क्या कर सकते हैं 7 मांकर को सबसे पहले कर सकते हैं 7 मांकर के बाद आप 2 मांकर को पर जाए और उसके बाद आप 10 मांकर पर जाए आप लोगों को तो अभी नहीं होगी है और बेली को कोई समस्या नहीं हुआ है इसको फालो करो अबी पहले पहले 7 marka लिखो past 2 marka लिखो फिर आप पर जाओ 5 marka क्योंकि 7 marka में मिलेंगे अबार सेसे Alaska kao यह है आइकिन मुझे रखता साही चीज है आंसर एक्टिंग वाले क्लियर होगी हादा तो इसको आपने आज यही पर एंड करते हैं वाखी लोग भी इसको कर लेंगे 7 Marker में problem नहीं आ नहीं हाई हाँ ये इस प्रोप करेंगा देना अगली वाली ले करेंगा देना